पाँच मई को हमारा डबल डे है, दोहरा दिन। पाँच मई को हमें दो साल हो जाएंगे जूम पर जुड़े हुए, और पाँच मई को वैशाख पूर्णिमा भी है। कोई अगर हमारे किसी समण संगी से ये पूछ ले कि बुद्ध का धर्म क्या है, बुद्ध का धम्म क्या है, यानी जो सिद्धार्थ गौतम थे या उनके परिवार वाले या शाक्य सारे लोग जितने भी थे या वहाँ के जितने भी समण संगी थे, उनका धम्म क्या है, धर्म क्या है, तो जवाब नहीं दे पाएगा। जवाब इसलिए नहीं दे पाएगा क्योंकि पूरी जीवन भर पढ़ता है बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म तो मान के चलता है कि पुराने जितने भी लोग हैं वो भी सब बौद्ध धर्म में ही हैं। इसलिए समण संघ की जितने भी लोग हैं, जो संघी हैं, उनको पूरी जानकारी, खास तौर से ये जो पाँच तारीख आ रही है और बुद्ध पूर्णिमा आ रही है, उस पर सारी जानकारी उनके पास होनी चाहिए कि आखिर बुद्ध का धम्म या बुद्ध का धर्म या सिद्धार्थ गौतम का धर्म या शुद्धोदन का धर्म या जो उनकी माताएं थीं उनका धर्म या पूरे शाक्य का या पूरे वहाँ के लोगों का क्या धर्म था, क्या धर्म था। जो शब्द आता है बौद्ध, वो शब्द बाद का है। बौद्ध शब्द पाली का नहीं है। दो मात्रा वाला कोई भी शब्द पाली का नहीं होता, पुरानी भाषा का नहीं है। बुद्ध के समय में पूरे tripitika में जितना भी पाली भाषा में लिखा गया उसमें बौद्ध शब्द नहीं मिलेगा, बोध मिलता है। बोध को बौद्ध बन, बनाया गया। बोध माने होता है जिसको ज्ञान तत्व की प्राप्ति हो, या ज्ञान तत्व को बोलते हैं बोध, यानी जो जानकारी है, जो नॉलेज है, उसको बोध बोलते हैं, बोध, नॉलेज। पुराने समय में जब सिद्धार्थ गौतम बुद्ध नहीं बने, उससे पहले जितने भी लोग भारत में रहे हैं, भारत के जितने भी लोग हैं, उन सबकी जो जानकारी है वो जानकारी धम्म के अनुसार होती है। और दुनिया में जितने भी लोग हैं और लोगों के अलावा जितने भी जानवर हैं या जानवर के अलावा जितने भी ऐसी चीज़ें हैं जो हिलती डुलती नहीं है या निर्जीव जिनको बोलते हैं, यानी जितना भी मटेरियल है, चाहे मौसम है, चाहे वो पूरा पूरा यूनिवर्स है, चाहे बड़े-बड़े पर्वत हैं, पहाड़ हैं, जंगल हैं, रेगिस्तान है, ज़मीन के नीचे दफन आग है जो निकलती है ज्वालामुखी में बाहर, या ऊपर से आती हुई आग या गोले, जो भी दुनिया के अंदर है, चाहे वो छोटा चींटी है या कुछ भी है, उन सब का धम्म होता है।
उन सबका काम करने का एक तरीका होता है। उस काम करने के तरीके को और जो उनके गुण होते हैं उसको उसका धम्म बोलते हैं। धम्म का जो शाब्दिक अर्थ है वो है धय और मय, दोनों को जोड़ के, क्योंकि जब पाली में कोई शब्द जुड़ता है तो आखिर वाले शब्द का आधा शब्द जोड़ लेते हैं, क्योंकि पहले आधा रे नहीं होता था पाली में, अभी तो आधा रे लगा दिया उन्होंने, बदल दिया। पर दो शब्द अलग अलग अगर मायने रखते हैं तो उनको जोड़ने में आखिर वाले शब्द में आधा शब्द जोड़ देते हैं, चाहे वो वर्ण है, चाहे वो तक है, चाहे वो धम्म है, चाहे वो चम्म है, चाहे वो कम है। बहुत सारे शब्द ऐसे हैं जो बाद में जुड़ते हैं। पाली का सिद्धांत है। तो धय का मतलब होता है धारण, यानी कि जो कोई किसी चीज़ को अडॉप्ट करता है, धारण करता है। जैसे मैं किसी की शर्ट को धारण कर लूँ, किसी के गुण को धारण कर लूँ, किसी की कोई आदत को धारण कर लूँ, तो धारण। और मैं माने होता है मैं, यानी कि ममंग से बना है मैं, अहम से बना है मैं, शॉर्ट फॉर्म में है। तो धम्म का मतलब हो गया कोई भी चीज़, यानी हर एक वस्तु को यहाँ मैं कहा गया है जो धारण करती है, वो धम्म हो गया। बोलते भी हैं पाली में, धारण करे तो धम्म है, वरना कोरी बात। यानी कि जो गुण उसको धारण कर रहे हैं वो उसका धर्म हो जाता है। गुण बदलते हैं, धर्म बदलता रहता है, धम्म बदलता रहता है। धम्म को ही बाद में धर्म बोला गया है। पूरी दुनिया के अंदर धर्म शब्द या धम्म शब्द आपको पाली के अलावा कहीं मिलेगा नहीं। पाली के अंदर ही हम ही लोगों ने ये डेवलप किया है धम्म, और जिसको बाद में बदल के धर्म किया है। जो लोग बाहर से आए हैं, जो भारत में बाहर से लोग आए हैं, उनके यहाँ धम्म शब्द नहीं होता। वो अपने शब्द को किसी और हिसाब से बोलते हैं, चाहे उसको नैसर्गिक बोलें, चाहे चाहे उसको प्राकृतिक बोलें। प्राकृतिक शब्द भी यहाँ का है जो बाद में बदला गया है, पक्ति से बन बना हुआ है। चाहे नेचुरल बोलें, चाहे वो नेचर ऑफ लॉ बोलें, कुछ भी बोलें, पर धम्म जो शब्द है और धर्म शब्द दोनों ही भारत के शब्द हैं, ओरिजिनल शब्द हैं। ये जो धम्म शब्द है ये बुद्ध से पहले चल रहा है। अभी जो लोग कहते हैं कि बुद्ध का धम्म, तो बुद्ध का धम्म मतलब बुद्ध ने जो धारण करने के नियम सीखे और जो बताए, क्योंकि बुद्ध ने जो रिसर्च की वो रिसर्च की मन पे और शरीर पर, यानी कि मन कैसे काम करता है और शरीर कैसे काम करता है, इसके ऊपर रिसर्च की।
तो जो धर्म या धम्म है बुद्ध का, वो मन और शरीर के ऊपर आता है, इसी से सारी चीज़ें चलती हैं। उन्होंने जो खोज की वो अधिकतर लौकिक की है। लौकिक मतलब लोक की, लोक माने शरीर को बोलते हैं लोक, और लोक से जो परे चीज़ होती है उसको बोलते हैं परलोक या अलौकिक, अलौकिक या परलोक, लोक से परे या अलौकिक जो लोक में नहीं है, यानी शरीर से परे। तो उन्होंने लोक की ज़्यादा खोज की है, अपने शरीर को ही उन्होंने प्रयोगशाला बनाया और उसकी खोज की। वैसे उन्होंने अलौकिक खोज भी सारी की है, पर पहले किसी व्यक्ति ने सम्मा सम यानी कि पूरी और बराबर खोज मन और मस्तिष्क के बारे में और मन और शरीर के बारे में नहीं की। मस्तिष्क अलग होता है, मन अलग होता है। मन को माइंड बोलते हैं जो दौड़ता रहता है। मस्तिष्क हमारा होता है जो खोपड़ी के अंदर रहता है, जिसको हम बोलते हैं कि ये हमारा ब्रेन है, और जो शरीर है बाकी वो काम करता है। तो उसकी खोज की, बाकी अलौकिक भी की, यानी परलौकिक भी की, अलौकिक भी की, यानी फिजिकल खोज भी उन्होंने की है बुद्ध ने। पर मेन जो उनकी बात चलती है वो मन और मस्तिष्क के ऊपर और मन और शरीर के ऊपर चलती है। तो यहाँ जो धम्म है वो सभी चीज़ों में विद्यमान है, यानी हर एक चीज़ के में अंदर धम्म होता है जैसे काम करता है। तो पुराने लोग धम्म के बारे में जानते थे, पुराने लोग धम्म शब्द को भी जानते थे। धम्म शब्द कोई नया शब्द नहीं है, ऐसा नहीं है कि बुद्ध ने बनाया हो। बुद्ध ने बहुत सारे शब्द बनाए। किस लिए बनाए? क्योंकि जब उन्होंने मन की और शरीर की खोज की कि मन कैसे काम करता है, शरीर कैसे काम करता है, तो उसके लिए शब्द ही नहीं थे। यानी कि शब्द बनते रहते हैं, बिगड़ते रहते हैं, ख़त्म होते रहते हैं। जैसे आज के समय हम कंप्यूटर, माउस, की, लॉगिन, इंटरनेट, ये सारे नए जो शब्द हैं ये बने हैं, गढ़े हैं। अभी और भी शब्द बन रहे हैं, रोबो है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, बहुत सारे डॉक्टरों के शब्द हैं, बहुत सारे इंजीनियरों के शब्द हैं, बहुत सारे ज्योग्राफी के शब्द हैं, बहुत सारे हिस्ट्री के हैं, बनते रहते हैं। जैसे जरूरत पड़ती है नया शब्द बन जाता है। तो बुद्ध ने भी बहुत सारे नए शब्द बनाए और वो नए शब्द उनकी जो रिसर्च थी उसके अलावा दुनिया में कहीं मिलते नहीं, कहीं नहीं मिलेंगे। बाद में उनकी रिसर्च को कॉपी कर कर, उनकी खोज को कॉपी कर कर, उसको चुरा कर, उसमें आधा रे लगाकर, हलंत लगाकर, कुछ शब्द बढ़ाकर, कुछ घटाकर, कुछ के नाम बदल कर लोगों ने उस रिसर्च को अपने नाम किया। जैसा आज भी होता है, कोई बहुत अच्छा रिसर्च स्कॉलर हो और वो कोई नई खोज करे, और भारत में तो ख़ास तौर से अगर कोई समण है और वो बहुत बढ़िया खोज करता है तो जो वमण है वो उसकी थीसिस को चुरा लेता है, अपना नाम प्रिंट कराता है और अपने नाम से डॉक्टरेट ले लेता है। ऐसे कई महापुरुष में जिनके बारे में ये प्रचलित है कि उन्होंने जो डॉक्टरेट लिखवाया है, थीसिस किसी और ने लिखी है और थीसिस भी क्या कॉपी पेस्ट होती है। तो बुद्ध की जो थीसिस थी, बुद्ध के जो रिसर्च थी और जो बुद्ध ने बताया, क्योंकि उन्होंने तो सबको बताया और कोई पेटेंट होता नहीं था उस समय, तो उन लोगों ने अपने नाम से शब्द बदल बदल के किया, पर पूरा नहीं कर पाए, क्योंकि जो रिसर्चर होता है, जो रिसर्च करता है, वो सब जानता है कि क्या चीज़ कैसे आती है, कैसे नहीं आती है। और जो कॉपी करता है उसको बेचारे को पता ही नहीं चलता कि कॉमा कहाँ लगाना है, बिंदी कहाँ लगानी है, फुल स्टॉप कहाँ लगाना है, लाइन कहाँ से बदलनी है, पैराग्राफ कहाँ से बदलना है। वो एक तरफ से रट्टा मारता है, वो चलता है, तो ओरिजिनल का और डुप्लीकेट का पता चल जाता है। तो धम्म पुराना शब्द है, इसलिए हम लोग धम्मिक रहे हैं, क्योंकि हम धम्मिक हैं। और जो कुछ लोग ऐसे हैं जो धम्म को नहीं मानते, पर ऐसा नहीं है कि वो धम्म को नहीं मानते, वो दरअसल धम्म को तो मानते हैं, पर उसको मानते हैं जो प्रकृति में, जो पक्ति में, जो नेचर में विद्यमान नहीं है, जो वो अपने आप बनाते हैं, अपने नियम बनाते हैं, अपने रूल रूल बनाते हैं, मैन मेड होते हैं, किसी व्यक्ति के नाम से, किसी चमत्कारिक शक्ति के नाम से बनाते हैं, जो यूनिवर्सल नहीं होते, जो ट्रुथ नहीं होते, जो कुछ आदमियों के लिए अच्छे होते हैं जो बनाते हैं, बाकी आदमियों के लिए ख़राब होते हैं। पर जो धम्म होता है वो पूरी दुनिया में सबके लिए अच्छा होता है। ये धम्म की पहचान है। इसलिए जो बाहर से लोग आए उनको ये पता नहीं था कि यहाँ कितनी बड़ी खोज है, कितनी बड़ी रिसर्च है, और वो अपने जो मैन मेड जो नियम थे, जो उन्होंने खुद बनाए हुए आदमियों ने, मनुष्य ने नियम बनाए थे, उन्हीं को लेके वो यहाँ आए। और यहाँ आकर वो उसी में घपला या घपलेबाजी या मिलान या मिलना जुलाना या उसको मिक्स करना, वो काम उन्होंने यहाँ करना शुरू किया। पूरे भारत में जितने समण लोग हैं उनको नहीं पता, उनकी डिक्शनरी में कोई शब्द ऐसा नहीं है जिसका मतलब चमत्कारिक हो, या जिसका मतलब ऐसा हो कि ये जो पूरी पूरी कायनात या पूरी दुनिया या पूरी अर्थ या पूरी यूनिवर्स या मनुष्य या जानवर या पेड़ या पौधे किसी ने बनाए हैं, कोई ताकत ऐसी है, कोई काल्पनिक ताकत ऐसी है या कोई सच्ची ताकत ऐसी है या कुछ ऐसा है। कहीं पूरी पाली के अंदर एक शब्द नहीं है, एक शब्द नहीं है, एक सिंगल भी। बुद्ध ने अगर कहीं बोला भी है तो सिर्फ इतना बोला है पारलौकिक या अलौकिक, यानी कि जो शरीर के अंदर नहीं है, शरीर से बाहर है या परे है शरीर से। जैसे जो यूनिवर्स है उस यूनिवर्स को ब्राह्मण नहीं बोला गया है, उस यूनिवर्स को ब्राह्मण सब तो बाद में दिया गया है, क्योंकि जो वमन लोग हैं उन्होंने अपने आप को ब्राह्मण कहा, फिर ब्राह्मण कहा, फिर ब्राह्मण कहा, और फिर उन्होंने ब्रह्मा और ब्रह्मांड बनाए। आधा रे बै के साथ में और आधा मैं, हमारे यहाँ कोई शब्द ही नहीं है, कोई शब्द नहीं है। पर जो बाहर की चीज़ें हैं उनको पारलौकिक और अलौकिक करके जिक्र मिलता है कि ये पारलौकिक है और ये अलौकिक चीज़ है, जो दूर है, जो हमारे शरीर से बाहर है। ऐसा उसमें बार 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 जिक्र मिलेगा पूरी पाली के अंदर, जब भी आप पाली पढ़ोगे या देखोगे।
तो यहाँ के जितने भी लोग हैं उनके जहन में, उनके मन में, उनके मस्तिष्क में, उनकी कल्चर में एक शब्द नहीं जहाँ गॉड होता हो, यानी गॉड का एक नाम भी नहीं है। सारे शब्द मिलते हैं, ईश्वर मिलता है, प्रभु मिलता है, और भी शब्द मिलते हैं, पर ईश्वर का मतलब होता है वैज्ञानिक जो श्रेष्ठ है, प्रभु का मतलब होता है जो भू का पूरी तरह से मालिक है, पै भू, यानी पै भू को बाद में प्रभु किया गया। और भी शब्द हैं, उन सबके अर्थ हैं, पर किसी का भी अर्थ गॉड नहीं है। किसी का भी अर्थ ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ ऐसी जो चमत्कारी है, ऐसा कोई भी कहीं भी कोई जिक्र नहीं है। इसका मतलब हमारे पूरे भारत के अंदर कहीं भी हम किसी व्यक्तिवादी या किसी चमत्कारवादी या कोई पॉइंट या कोई सेंटर या कोई काल्पनिक कथा या किसी ऐसी कहानी में कि ये सारी सारी जितनी भी नेचर है, जितनी भी पक्ति है, जितनी भी दुनिया है, ये किसी ने बनाई है, ऐसा कहीं कोई जिक्र दूर दूर तक नहीं है। इसका मतलब इन पचड़ों में हमारे कोई भी आदमी थे ही नहीं। फिर भी वो सारे धम्मिक थे, अधम्मिक नहीं थे। अधम्मिक का मतलब होता है जो प्रकृति के अनुसार ना चले, उसको अधम्मिक बोलते हैं। अधम्मिक यानी अ माने नहीं और धम्मिक माने जो धारण नहीं करता प्रकृति के अनुसार, और धम्मिक यानी जो धारण करता है। तो हम सारे लोग धम्मिक हुआ करते थे, तो धम्म को मानने वाले होते थे। तो हमारा जो धम्म था उसका नाम क्या था? कोई पूछे कि बताओ कि सिद्धार्थ गौतम का धम्म का नाम क्या था, शुद्धोदन का नाम क्या था, तो क्या बताओगे? तो हमारे यहाँ हर चीज़ जो चला करती थी वो समण के नाम से चलती थी। समण धम्म, यानी हमारी जो धम्म था वो समण धम्म था। समण धम्म का मतलब में जो समण में जो सम लिखा होता है, सम का मतलब होता है बराबर, समानता, और अगर बाद में न या ल लग जाए तो वो हो जाता है नाउन। यानी समण का मतलब हो गया, जैसे मैं ये कहूँ कि मैं समण हूँ, तो सम माने समता में और ड़ का मतलब हो गया व्यक्ति, यानी कि मैं जो व्यक्ति हूँ वो समण हूँ, तो व्यक्ति के लिए नाउन बन जाता है, संज्ञा बन जाती है। और धम्म का मतलब धारण करता है और जो मैं धारण करता हूँ अपने अंदर, तो समण का मतलब है जो समानता से धम्म को धारण करता है, यानी समानता से धारण करता है हर चीज को। तो खाली आप समण भी कह सकते हो और समण धम्म भी कह सकते हो। अगर कोई धम्म पूछे तो समण धम्म कह सकते हो, और वरना समण का मतलब ही समण धम्म होता है। तो बुद्ध के जितने भी पुराने लोग रहे या जो भी जहाँ जहाँ जितने भी समण लोग रहे, उनका जो पुराना सिस्टम था उसको समण धम्म बोला करते थे। इसके बहुत सारे नाम हैं। तो कोई हमसे पूछे कि बुद्ध, क्योंकि लोग ये कहते हैं भाई बुद्ध सनातन थे। सनातन तो उनका एक शब्द है जिसमें सनंतनों करके लिखा हुआ है, जो उन्होंने अपने धम्मपद में दिया है, जिसका मतलब होता है, सनंतनों का मतलब है कि मेरे से लेके और अनंत तक, से माने निज निज होता है और अनंत माने बाहर तक, यानी दूर दूर तक, जहाँ जिसका अंत नहीं है, वो ये नियम ऐसा है। वो नियम उन्होंने दिया है कि वैर से वैर शांत नहीं होता, अवैर से वैर शांत होता है, यानी लड़ाई से लड़ाई शांत नहीं होती, आग से आग से शांत नहीं होती। आग में पानी डालेंगे तो ही शांत होगी, अगर वैर में अवैर डालेंगे, लड़ाई झगड़े को अगर उसमें शांति करेंगे तो शांत होगा। ये इटरनल नियम बताया उन्होंने, सनातन बताया है। इसी को बाद में सनातन करके बोला जाता है। तो सनातन धर्म नहीं होता कुछ भी, सनातन तो एक नियम होता है। दरअसल धर्म तो जो धारण करता है वो होता है, सनातन एक लॉ है, एक एक टेंडेंसी बताई है कि ये चीज़ जितनी भी है उसकी विशेषता हो गई, यानी विश्लेषण हो गया, एडजेक्टिव हो गया कि सनातन मेरे से लेके और अंत तक एक गुण हो गया। तो जितनी भी चीज़ें हमारी पुरानी होती थीं वो सारी की सारी पंक्ति के अनुसार होती थीं, तो हम हर चीज़ को समानता से बराबर देखते थे और हम किसमें यकीन करते थे, जिससे हमें कुछ ना कुछ मिलता था। ये भारत की खासियत रही है कि जिससे अगर कुछ मिला है तो उसकी कतईयता रही है। कतईयता मतलब कृतज्ञता, ऑब्लाइजेशन, तो उसके हम कृतज्ञ रहे हैं, उसकी कतईयता रही है। तो कतईयता रहने से जो बात बनती है, जो कतईयता रहती है, तो कतईयता का मतलब है कि जिसने हमें कुछ दिया है, तो देने वाले जो लोग हैं वो कौन है। जंगल हमें देता है तो जंगल देने वाला दे एव, यानी कि जंगल देने वाला जंगल देव। नदी हमें देती है तो जंग पानी देने वाली नदी दे एवी, यानी देवी। हमें अगर मौसम कुछ बरसात से मिलता है तो जो आकाश है वो हमारा देव हो गया। हमें अगर जानवर से मिलता है तो जानवर हमारा देव हो गया। वृक्ष से मिलता है तो वृक्ष हमारा देव हो गया। हमको अगर आग से कुछ मिलता है तो आग हमारा देव हो गया। हमको अगर बर्फ़ से मिलता है तो बर्फ़ हमारा देव हो गया। पहाड़ से कुछ मिलता है तो पहाड़ हमारा देव हो गया। तो ये जितनी भी चीज़ चीज़ें थीं प्राकृतिक रूप से ये हमें कुछ ना कुछ देती थीं, तो हम बोलते थे इस प्रकार देना। देव का मतलब ये, ये नहीं था कि वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा सर पे बैठाने वाला या हम उसके लिए पूजा करने वाले हो गए, क्योंकि वो हमें देता था तो कृतज्ञता रहती थी, तो हम उसके प्रति, उसको संरक्षण के प्रति, उसको बचाने के प्रति, उसका बचाव के प्रति ध्यान रखते थे और ये पूरा पूरा ध्यान रखते थे, इसलिए हम उनका सम्मान करते थे कि ये हमें कुछ देते हैं। जैसे जानवर हमें दूध देता था, खाल देता था, मांस देता था, तो वो हमारे लिए देने वाला या देने वाली होती थी। ये चीज़ें हमारे यहाँ होती थीं। इसके अलावा और किसी चीज़ में हमारी मान्यता नहीं होती थी। ये हमारा समण धम्म होता था। तो आप शान से कह सकते हैं कि बुद्ध का जो धम्म है वो समण धम्म है। समण धम्म को बाद में बदलकर श्रमण कहा गया और श्रमण धम्म ना कह के श्रवण या श्रमण संस्कृति कहा गया, यानी धर्म बदल दिया। ये बात किसी भी इतिहासकार से या किसी भी साइंटिस्ट से जो सोशल स्टडी करता है पढ़ोगे तो उससे अगर पूछोगे कि अगर कोई कल्चर है, कोई संस्कृति है, तो उसमें क्या-क्या आता है, तो वो कहेगा कि जब कल्चर या जो संस्कृति होती है या संस्कृति होती है तो उसके अंदर खाना पीना रहना और वो किस मान्यता को मानता है, वो मान्यता, ये सारी चीज़ें आती है, मान्यता भी आती है। इसलिए जो श्रमण संस्कृति है, श्रमण संस्कृति है, उसको समण संस्कृति बोलते हैं और समण संस्कृति में हमारी मान्यता भी आती है और वो मान्यता का नाम भी हमारा समण ही है। यानी हमारी हर चीज़ का नाम समण है और बाद में समण शब्द को ख़त्म करके श्रमण कर दिया और श्रमण का अर्थ बदल के लेबर बना दिया। इसलिए हमें याद नहीं रहता कि हम जो प्राचीन हमारा धर्म है उसका नाम भी समण है। बाद में इसको जब, क्योंकि जब कोई व्यक्ति कोई बहुत बड़ा लोगों का काम करता है जिसमें लोगों का कल्याण होता है और जब वो मर जाता है, ये पूरी दुनिया के सारे संतों के लिए हैं, सारे काम करने वालों के हैं, चाहे वो आज के हैं या पहले हैं, तो उसको काम को बढ़ाने के लिए कुछ लोग ईमानदार आते हैं और कुछ लोग बेईमान भी हो जाते हैं, क्योंकि उसके नाम में बड़ा दम होता है। जो ईमानदार लोग हैं वो सही तरीके से बढ़ाते हैं उसको, जैसा उस महापुरुष ने काम किया है, ताकि काम बढ़ता रहे। और जो बेईमान लोग आते हैं वो उसके नाम पे धंधा कर लेते हैं, मठ बना लेते हैं, दुकान खोल लेते हैं और फिर लोगों को धमकाते हैं, ऐसे कपड़े पहनो, महापुरुष ऐसा कपड़ा पहनता था, ऐसी टोपी पहनो, ये उसके नाम की हो गई, ये माला डालो गले में, ये आपने ऐसा दंडवत करना है, ऐसा उठना है, ऐसा बैठना है। वो महापुरुष के नाम पे लोगों को एक नियम में बांधते हैं ताकि डराते रहें और उनका काम चलता रहे। ये सारे संतों की कहानी है, जितने भी संत हैं। और अगर संत की तो बात छोड़ो, डॉक्टर Ambedkar का भी अगर आप देखोगे तो बहुत सारे लोगों ने टाई लगा ली है, बहुत सारे लोगों ने कोट पहन लिया है, बहुत सारे लोग नीले कोट पर लाल टाई पहनते हैं, बहुत सारे लोग कॉपी करते हैं, यानी कि उनके जो करेक्टर है, जो उनकी कल्चर है, उसको कॉपी करते हैं। उन्होंने क्या किया है उसको कॉपी नहीं करते। कोई भी व्यक्ति भारत में आज तक डॉक्टर Ambedkar नहीं बना, पर डॉक्टर Ambedkar जैसे कपड़े बहुत लोगों ने पहन लिए, बगल लोगों ने कल्चर के हिसाब से नाम भी रख लिए। ये सभी में चलता है और जितने भी लोग अब तक काम करेंगे या जिन्होंने किया है, आप सबको उठा के देखोगे, सबके साथ ऐसा ही है। तो क्या हुआ? हुआ ये कि जब बुद्ध ने एक धम्म को सम्मासम किया, यानी बराबर और कंप्लीट किया, उससे पहले कंप्लीट नहीं था। उससे पहले जो समण धम्म था वो इनकम्प्लीट था। इनकम्प्लीट इसलिए क्योंकि जो फिजिकल यानी कि जो वस्तुओं की जांच पड़ताल, मौसम की जांच पड़ताल, खाने पीने की, रहने की, कल्चर की, इसकी तो बहुत सारी खोज की हमारे ऋषियों ने, जो हमारे समण ऋषि रहे हैं। उन्होंने वैद्य चिकित्सा भी की, सारी की, पर मन का और शरीर का क्या संबंध है और ये कैसे काम करता है और ये जीवों में कैसे काम करता है, इसकी खोज कंप्लीट नहीं हुई। थोड़ी तो हुई, पर सम्मा सम जो कंप्लीट खोज की और जो आज तक भी मुकम्मल है, आज तक भी उसको कोई काट नहीं पाया और उससे एडवांस खोज कोई हुई नहीं, वो सिद्धार्थ गौतम ने की, यानी बुद्ध ने की थी। इसलिए वो इतनी बड़ी खोज थी उस समय के हिसाब से कि जितने भी लोग आए बुद्ध से बात करने के लिए, बुद्ध से तर्क वितर्क करने के लिए, सारे के सारे मान कर गए, जान कर गए कि बुद्ध जो कहते हैं वो बिल्कुल ठीक है। उसको कोई अपने तर्कों से, किसी भी हालत से ये सिद्ध नहीं कर पाया कि बुद्ध ने ये चीज़ गलत बताई है। ये पूरी हिस्ट्री के अंदर एक कमाल की बात है कि सिद्धार्थ गौतम यानी भगवान बुद्ध या बुद्ध या बुद्धक वो व्यक्ति रहे हैं अपनी एजुकेशन के हिसाब से जो उन्होंने खोज की है कि एक सिंगल डाउट उन्होंने लाइफ में छोड़ा नहीं और किसी का एक सिंगल प्रश्न ऐसा छोड़ा नहीं जिसका जवाब ना दिया हो। हर प्रश्न का जवाब दिया। और ये बहुत बड़ी बात होती थी उस समय, क्योंकि उस समय तर्क वितर्क में लोग हारते रहते थे, जीतते रहते थे और बहुत बड़े बड़े जो ज्ञानी थे वो भी उनकी शरण में आए, वो भी उनके साथ आए, उनकी बात मानने के लिए उनके साथ चले कि ये जो ज्ञान दिया है ये ज़बरदस्त ज्ञान है, इससे बेहतर कोई ज्ञान है नहीं, इससे ज़्यादा बेहतर कोई बोध है नहीं। तो उस ज्ञान की महिमा के कारण बाद में जो लोग आए उन्होंने उस ज्ञान का नाम ही, उस बोध का नाम ही बौद्ध धर्म कर दिया। और क्योंकि बुद्ध जो बोलते हैं, बुद्ध बोलते हैं बुज्झक से और धी से। धी माने धी के दो शब्द होते हैं, छोटी ई अगर धी पे लगाओगे तो धिक्कार हो जाता है, और अगर बड़ी ई लगाओगे धी पे तो उसका मतलब हो जाता है बुद्धि, उसका मतलब हो जाता है विजडम। तो धी माने हो गया बुद्धि, विजडम, और धय मारन धारण, और वे बु माने हो गया बुज्झक। तीन शब्दों से मिलकर ये शब्द बना जिसको बुद्ध बोलते हैं, यानी कि बुझाने वाला जिसने धारण किया है और जो सब लोगों को बराबर बराबर देता भी है, उससे दय से ये बना। इसलिए ये सारे शब्द मिलके बुद्ध शब्द बना और बोध शब्द बना ज्ञान से। तो लोगों ने बौद्ध से बौद्ध बना लिया और लोगों ने बुद्ध से बुद्ध को धम्म कर दिया कि ये बुद्ध का धम्म है। क्योंकि लोगों की ख्याति बहुत ज़्यादा थी इसलिए बुद्ध का धम्म हो गया। बुद्ध के मरने के बहुत दिन बाद तक भी, अभी लेटेस्ट की बात है कि बुद्ध के धम्म के नाम से जाना जाता है। बुद्ध ने हमेशा लोगों को धम्मिक कहा, पर लोगों ने इस समय अपने आप को बौद्ध धम्मिक बोलते हैं, बौद्ध बौद्ध बोलते हैं, buddhist बोलते हैं। अंग्रेजी वाले तो आपको पता है माशाअल्लाह है, अंग्रेजी में तो जो चाहे वो लिखते, तो उन्होंने उसको buddhist कर दिया। और फिर उन्होंने अपने अंग्रेजी शब्द से रिलीजन शब्द भी ले लिया, जो मजहब को, रिलीजन को या गॉड से संबंधित होता है वो और जोड़ दिया। और फिर उन्होंने अपनी फिलॉसफी के हिसाब से buddhist फिलॉसफी कर दी और पढ़ाने लगे उसको।
तो धीरे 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 जो बुद्ध का सिस्टम था वो बुद्ध के नाम से डेवलप होने लगा, बुद्ध के नाम से जाने लगा और बुद्ध के नाम से दुनिया में विख्यात हो गया। जबकि बुद्ध ने कभी नहीं कहा कि आप इसे बुद्ध के नाम से करना या इसे बौद्ध करना, या मैं सिद्धार्थ गौतम अब अपने नाम के आगे सिद्धार्थ गौतम बौद्ध लगा लगाता हूँ या bodhi लगाता हूँ। लोगों ने कहा बुद्ध है, क्योंकि बुद्ध गुणवाचक है, जो लोगों के सवालों के जवाब को बुझाता है और जो धारण करता है और जो देता है लोगों के सवालों के जवाब। तो बुद्धक से बुद्ध बन गया। तो यहाँ जो एक रिलीजन वाले लोगों ने इस बड़ी कल्चर को भी रिलीजन के साथ कंपेरेटिव करके और गॉड के साथ जोड़ के बनाना शुरू कर दिया। भगवान शब्द जो शब्द है वो गॉड के लिए नहीं माना जाता। भगवान माने हैं जो राग का द्वेष का भग्न करता हो, यानी जो ख़त्म करता हो उसको भगवान बोलते हैं। अकेले बुद्ध के नाम से ही भगवान इसमें आता है, जाता है। तो जितना भी अभी बौद्ध धर्म चल रहा है भारत के अंदर, और जो buddhist लोग सारे के सारे अब पाँच तारीख को मनाएंगे, वो सारे के सारे उस कल्चर को डेवलप कर रहे हैं जो कल्चर हमारी नहीं है, जो कल्चर हमारी नहीं, क्योंकि बुद्ध को महाश्रमण बोला करते थे और महाश्रमण का मतलब है कि ये महाश्रमण का धम्म है। बुद्ध को किसी भी हालात में बौद्ध बौद्ध नहीं बोला करते थे, क्योंकि बौद्ध बहुत लोगों को होता है और बुद्ध लोगों ने नाम दिया उनको, इसलिए महाश्रमण का धम्म ये चलता है और वो हमेशा लोगों को धम्मिक बोलते थे। तो समण धम्म बहुत बड़ा धम्म है और समण धम्म के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं। कबीर का जो बताया हुआ है वो भी समण धम्म है, जो रैदास ने बताया है वो भी समण धम्म है, जो लिंगायत ने बताया है, क्योंकि लिंगायत का मतलब होता है बोझंग आयतन। बोझंग आयतन मतलब bodhi के आयतन, खिड़कियां होती है आयतन माने जो bodhi को प्राप्त करने वाले अंग हैं उनके आयतन के चिन्ह जो हैं उसको लिंगायत बोलते हैं। बहुत बड़ी संख्या है कर्नाटक के अंदर। और जहाँ जहाँ भी आप जाओगे, चाहे वो गुरु घासीदास जी हैं वो भी समण धम्म है, चाहे आप दुर्बलनाथ महाराज का जाओ वो भी समण धम्म है, चाहे आप गरीबदास जी के पास जाओ वो वो भी समण धम्म है। आप कहीं भी किसी भी संत को उठाओगे जो समण परंपरा का संत है वो आपको समण धम्म सिखाता है, समण धर्म सिखाता है, क्योंकि वो खुद समण है। किसी का आधा अधूरा हो सकता है, किसी का कुछ बताने का तरीका कुछ नया नया बन सकता है, किसी में कुछ मिक्सिंग हो सकती है, किसी में जानकारी शॉर्ट हो सकती है, पर जो सम्मा सम बुद्ध ने बताया था वो तो कंप्लीट है। और बाकी लोग अगर मैच करेंगे और टैली करेंगे तो वो बुद्ध के सम्मा सम धम्म से तुरंत मिल जाता है, तुरंत, अगर वो समण धम्म है। इसलिए जो धर्मेश सरना करके धम्म है वो भी, क्योंकि धर्मेश सरना होता है, शरणं गच्छं बुद्धं शरणं गच्छामि, और धर्मेश को ही बुद्ध बोलते हैं। तो धर्मेश सरना जो धम्म है वो भी यही है। और जितने भी परंपराएं आपको जगह जगह छोटी छोटी मिलेंगी वो समण धम्म की मिलेंगी। इसलिए समण धम्म की एक बहुत बड़ी कल्चर को ख़त्म कर दिया और इसका एक छोटा सा नाम दे दिया। क्या दे दिया? buddhist या बौद्ध धर्म या बौद्ध। buddhist या बौद्ध धर्म या बौद्ध एक लाइन है जो बहुत बड़ी है, जो सम्मासम कंप्लीट है, पर हिस्सा जो है वो समण धर्म का है। क्योंकि बाकी जो मत हैं, बाकी जो संत हैं, उन्होंने जो भी डेवलप किया या जो भी दिया वो भी समण धर्म के हिस्सा है। और इन सबको मिला के जो समण धम्म है वो विशालतम हो जाता है। जैसे सारे लोगों को मिला के समण संघ, तो समण संघ का जो धम्म है वो समण धम्म है और समण धम्म की सारी ब्रांचेज हैं। इसलिए बुद्ध समण धम्म बताते हैं और बाद में लोग समण धम्म को या धम्म को बौद्ध धर्म में या बुद्ध धर्म में कन्वर्ट कर, कर देते हैं। तो हम धम्म के हिसाब से बहुत मजबूत हैं। कोई व्यक्ति चाहे बुद्ध को माने या ना माने, चाहे बुद्ध को वो कितना भी गाली बके, चाहे बुद्ध को वो फेंक दे, चाहे बुद्ध को कुछ भी बोले, कोई व्यक्ति चाहे कबीर को माने या ना माने, चाहे कोई व्यक्ति रविदास को माने या ना माने, चाहे कोई व्यक्ति गुरु घासीदास को माने या ना माने, चाहे कोई को, कोई व्यक्ति संत बाबा गाडगे को माने या ना माने, चाहे कोई व्यक्ति जो बाबा नामदेव उनको माने या ना माने, चाहे कोई व्यक्ति जो गुरुचंद ठाकुर है उनको माने या ना माने, कोई भी व्यक्ति चाहे माने या ना माने, पर वो सारे के सारे जो वाहक हैं वो समण धम्म के हैं और वो पढ़ाते ही समण धम्म है। इसलिए अगर आप इनमें से किसी के अनुयायी हैं तो कंप्लीट नाम लेना सीखिए, और कंप्लीट नाम है समण धम्म। समण धम्म हमारा कंप्लीट नाम है। इसको आप संस्कृत भाषा में कह सकते हैं श्रमण धर्म। और ये बाबा साहब ने बताया भी है कि दो तरह की कल्चर है, एक श्रमण परंपरा की है, श्रमण धर्म की है, और एक है ब्राह्मण धर्म की। तो हम ब्राह्मण धर्म में नहीं आते, वमन धर्म में नहीं आते, और हम अधम्मिक भी नहीं है, क्योंकि अधम्मिक हम हो नहीं सकते। जो भी व्यक्ति जिंदा रहेगा या चाहे वो मरेगा, चाहे वो नदी है, चाहे वो नाले हैं, सबका एक गुणवाचक धम्म होता है और वो गुणवाचक धम्म के कारण हर चीज़ यहाँ धम्मिक होती है। जब एक निर्जीव चीज़ भी धम्मिक होती है तो हम तो जीवित हैं, इसलिए हम धम्मिक लोग हैं और हमारा जो धम्म है वो समण धम्म है। हमको कोई बहका सकता है, बरगला सकता है, अरे तुम्हारा ये मत buddhist वाला मत ये नहीं है, हम तो रविदासी हैं, कोई रविदास वाला मत है, कोई आपको सिखिज्म में लेके जा सकता है, अलग अलग दिया जा सकता है, पर वो सारे के सारे जो ब्रांचेज हैं, वो जो सेंटर है, जो केंद्र है, जो घर है, वो समण धम्म का है, सारी वहाँ से निकली है और वो बुद्ध से भी पुरानी है। तो जो महावीर जैन हैं वो भी समण धम्म परंपरा के हैं, वो थोड़े से बड़े हैं, वो अलग नहीं है। वो अलग बात है कि आज उनकी प्रैक्टिस अलग तरह की हो गई है और वो ब्राह्मणों की तरह व्यवहार करते हैं और ब्राह्मणों की तरह उनकी कल्चर हो गई है, पर महावीर जैन की जो बातें हैं और जो कल्चर उस समय की है, जो लोग रहे हैं, वो समण परंपरा के वाहक रहे हैं और उन्होंने भी समण धम्म ही बताया है। इसलिए समण धम्म बहुत बड़ी कल्चर है, बहुत बड़ी परंपरा है। और जैसे ही हम अपनी समण संखति में समण धम्म को जोड़ लेते हैं और इसको सीख लेते हैं, इसको जान जाते हैं, हमारी समण संखति कंप्लीट हो जाती है, हमारा समण संघ कंप्लीट हो जाता है। इसलिए जो पाँच तारीख को जो बुद्ध पूर्णिमा आ रही है, उस बुद्ध पूर्णिमा पे जितने भी लोग हैं, चाहे वो बुद्ध को मानते हो या ना मानते हो, अगर आप ये कहोगे कि मैं buddhist हूँ, मैं तो बुद्ध को फॉलो करता हूँ, तो छोटे हो जाओगे। पर अगर आप ये कहोगे मैं तो समण धम्मिक हूँ, समण धम्म की परंपरा को फॉलो करता हूँ, समण धम्म मेरा धम्म है, तो बुद्ध बहुत बड़े हो जाएंगे। क्योंकि समण धम्म की परंपरा के जो महाश्रमण बुद्ध हैं वो सम्मासम संत रहे हैं, सम्मासम बुद्ध रहे हैं और उन्होंने इसको कंप्लीट किया है और पूरी दुनिया उनको मानती है। तो समण धम्म के नाम से अगर आप इसको जानेंगे और पहचानेंगे तो ये छोटी मोटी धाराएं ऑटोमेटिक उसके अंदर पहले से ही हैं। कोई व्यक्ति ये नहीं कह सकता कि उसकी जो परंपरा, उसका जो मत है वो समण धम्म में नहीं आता, क्योंकि जब व्यक्ति समण है तो धम्म कौन सा होगा, फिर उसका धम्म भी समण ही होगा। वो अपनी मान्यता को माने माने उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर सारी मान्यताएं इकट्ठी होकर एक साथ आ जाती हैं, फिर समण धम्म कंप्लीट हो जाता है। और मज़ेदार बात यह है कि जो लोग पढ़े हैं, लिखे हैं, जाने हैं, वो समण धम्म की किसी परंपरा को उठा लें, वो जाति समण धम्म की परंपरा वही है जो बुद्ध से पहले चलती थी, प्राकृतिक रूप से जो बुद्ध ने बताई और जो अभी भी बताते हैं और जो आज भी संविधान के अंदर है, जिसको हम संविधान धम्म कहते हैं, संविधान धर्म कहते हैं, वो समण धम्म है, वो समणों का धम्म है। उसमें सारे नियम वही लिखे हुए हैं जो समणों के धम्म में है, जो बुद्ध के धम्म में है, जो महावीर के धम्म में है, जो नामदेव के धम्म में है, जो गुरु घासीदास के धम्म में है, जो कबीर साहब के धम्म में है, जो रविदास जी के धम्म में है, जो दुर्लभनाथ महाराज के धम्म में है, जो कबीर, जो गुरु गरीबदास हैं उनके हैं, चाहे नामदेव हैं, चाहे गाडगे हैं, वही मिलेगा आपको। इसलिए बहुत सारे लोग जो कहते हैं कि हम तो संविधान धर्म को मानते हैं, संविधान धर्म को मानते हैं, तो हम भी मानते हैं, क्योंकि संविधान धर्म ही समण धर्म है। कोई कहता है हम तो नामदेव को मानते हैं, किसी को नहीं मानते, तो हम भी मानते हैं, क्योंकि नामदेव का जो धर्म है वो समण धर्म है। कोई कहे हम तो गाडगे को मानते हैं, तो हम भी मानते हैं, क्योंकि वो समण धम्मिक हैं। इसलिए समण धम्म को और समण धम्मिक को अच्छी तरह से सीखें। और पाँच तारीख आने वाली है, इस पर खूब बोलें, इसकी चर्चा करें, इसको खोलें, इसको खोजें, इसको देखें, इसको जानें, इसको समझें। पाँच तारीख तक समण धम्म के बारे में जितनी बात हम कर सकेंगे उतना हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदा रहेगा, क्योंकि कोई भी कल्चर बिना अपने धम्मिक एस्पेक्ट के पूरी नहीं होती है। और एक कंप्लीट चीज़ हमारे पास है, कोई ऐसी चीज़ चीज़ नहीं है जो हमारे पास ना ना हो। बाबा साहब ने हमको सब दी है, हमारे महापुरुषों ने हमको सब दी है, बस हमको झाड़ू पोछा लेके उनको झाड़ना है, साफ़ करना है, चमकाना है, धोना है, स्थापित करना है, मानना है और लोगों को बताना है। जैसे जैसे मानते जाएंगे, जैसे जैसे बताते जाएंगे, वैसे वैसे हमारी जीत होती जाएगी।
क्योंकि कल्चर जिसके पास होती है, संगति जिसके पास होती है, उसके पास सब लोग बहुत तेज़ी से अपने आप अपनी संगति में, अपनी कल्चर में आते चले जाते हैं और संघ दिन दुनी रात चौगुनी तरीके से बढ़ता जा जाता है। अगर मेरी इस बात से किसी को कोई हानि हुई हो तो मैं संघ से माफ़ी मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघ नमामि, संघ नमामि।